फ़र्स्ट में चैप्टर फ़र्स्ट में हम लोगों ने सेवन क्लास में चैप्टर फ़र्स्ट को कंप्लीट किया है। अगर आपने पहला चैप्टर कंप्लीट नहीं किया है तो आप डिस्क्रिप्शन खोलिए, डिस्क्रिप्शन में सारे पार्ट्स के जितने भी पार्ट बोले हम पहले चैप्टर के सारे पार्टों के लिंक मिल जाएँगे, तो यहाँ जा करके आप उसे कंप्लीट कर सकते हैं। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे Applied Mechanics का सेकेंड चैप्टर, ठीक है, और यहाँ से हम लोग अपनी स्टडी स्टार्ट करेंगे। तो आइए आगे बढ़ते हैं और हम लोग स्टडी स्टार्ट करते हैं बिना टाइम को लॉस किए हुए, ठीक है। तो हमारा जो सेकेंड चैप्टर है, तो सेकेंड चैप्टर का नाम है फोर्स एनालिसिस। क्या है? फोर्स एनालिसिस, बल विश्लेषण, ठीक है। ये हमारा क्या है? ये हमारा चैप्टर सेकेंड है, ठीक है। तो पहला चैप्टर हम लोग समाप्त कर लिया है। पहला चैप्टर से कम से कम अगर आएगा क्वेश्चन तो फाइव मार्क्स का आएगा, ठीक है। फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आएगा तो वो भी इम्पोर्टेंट है। और सबसे अच्छी बात है कि उसमें थियरी है, ठीक है। तो थियरी से आप लोग पास हो जाते हैं, तो थियरी तो छोड़ना नहीं है, ठीक है। और थियरी को सबसे पहले कंप्लीट कर लेना है। न्यूमेरिकल में क्या होता है, अगर आपको फार्मूला वगैरह भूल जाते हैं तो न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं हो पाता है। इसलिए जहाँ तक कोशिश होगी कि कम से कम पहले जो है आप थियरी तो याद कर ही लें, ठीक है। ठीक है, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है इंट्रोडक्शन। जो जैसा कि नाम है यहाँ पे हम लोगों ने देखा, नाम है इस चैप्टर का फोर्स एनालिसिस। फोर्स एनालिसिस क्या मतलब होता है? फोर्स का मतलब समझ रहे हैं कि बल, एनालिसिस मतलब तो बलों का एनालिसिस करना, ठीक है, बल विश्लेषण। इसका मतलब क्या है कि अगर कोई हम मशीनरी पार्ट बना रहे हैं, ठीक है, या कोई मशीनरी पार्ट है या फिर कोई स्ट्रक्चर है, ठीक है, तो उस पर जो बल लग रहा होता है, जैसे कोई मशीनरी पार्ट है उस पर बहुत सारे बल काम कर रहे होते हैं, एक साथ बहुत सारे बल काम कर रहे होते हैं, तो हमको ये जानना होता है कि जो बल एफ वन है वो अकेले क्या काम कर रहा है, या फिर जो बल एफ टू है वो अकेले क्या काम कर रहा है, ठीक है, और इसे अकेले कितना का इफेक्ट है, ठीक है, और ये किसी वस्तु पर कितना परिवर्तन इसके बल से पड़ता है, तो ये सारी चीज़ें अलग-अलग जानने के लिए हम लोग क्या करते हैं, फोर्स एनालिसिस करते हैं, ठीक है। इसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे इस चैप्टर में। तो आइए आगे बढ़ते हैं, धीरे धीरे सारी चीज़ों कवर करते हुए चलते हैं। पहला जो हमारा हेडिंग है वो है परिचय, इंट्रोडक्शन। तो आइए इंट्रोडक्शन समझते हैं, इंट्रोडक्शन में क्या बताया गया है। देखिए, जो आपके बुक में है, ये बुक से ही पीडीएफ बनाया गया है ताकि आपको अलग ना लगे। जो आपके बुक में है सबसे पहले ऑप्शन लोग कवर करेंगे, उसी के बेसिस पर हम लोग इसे समझते हुए आगे बढ़ेंगे। देखिए यहाँ बताया गया संरचनाओं एवं मशीनों में, संरचना का मतलब होता है स्ट्रक्चर, ठीक है। जैसे आप वर्कशॉप वगैरह में गए होंगे तो वहाँ पे जो ऊपर का ट्रेन पड़ा होता है, सेट सेट पड़ा होता है, वहाँ पे एक स्ट्रक्चर बना रहता है, ठीक है। इस टाइप का स्ट्रक्चर बना रहता है। उसी के बाद यहाँ के या फिर रेलवे स्टेशन पे गए होंगे तो ऊपर स्ट्रक्चर बने होते हैं, उसकी बात कर रहा है, उसी संरचना बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। यहाँ बता रहा है संरचनाओं एवं मशीनों में लगने वाले बल किसी भी कोण पर और आवश्यकता अनुसार लगाए जाते हैं। किसी भी कोण पर आवश्यकता के अनुसार लगाए जाते हैं। ये बल एक ही समतल में हो सकते हैं वह विभिन्न समतलों में भी हो सकते हैं। बलों का विश्लेषण करने से पूर्व यह अति आवश्यक है कि उन्हें भली प्रकार वर्गीकृत कर लिया जाए। यहाँ बताया जा रहा है जो किसी बल जो किसी स्ट्रक्चर पे यानी किसी संरचनाओं पे या मशीन पे लग रहे हैं वो किसी भी कोण पे लगे हो सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए सीधा लगा हुआ है या फिर किसी एंगल पे लगा हुआ है या फिर वर्टिकल लगा हुआ है, किसी भी डायरेक्शन में लगे हो सकते हैं, किसी भी कोण पर लगा हो सकता है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करना है, बलों को वर्गीकृत कर लेना है, मतलब क्लासिफाई कर लेना है कि समांतर बल लग रहा है कि वर्टिकल लग रहा है या फिर इंक्लाइंड लग रहा है, क्या एक समतल में लग रहा है या फिर विभिन्न समतलों में लग रहा है। विभिन्न समतलों का मतलब कि वो हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल या फिर किसी एंगल पर भी हो, हो सकता है, ठीक है। वो चीज़ विभिन्न समतलों का मतलब हम लोग आगे समझेंगे, आगे हम लोग इसको अच्छे से समझ लेंगे, ठीक है। तो ये बातें यहाँ पर हैं, ठीक है। आगे देखिए क्या बताया गया है, यहाँ बताया गया है किसी पिंड या वस्तु पर लगने वाले बलों के संयोजन, ठीक है, कंपोजिशन और निश्चित दिशा में विघटन या फिर वियोजन की क्रिया को बल विश्लेषण कहते हैं, ठीक है। यहाँ बताया गया बल विश्लेषण क्या होता है, इसके बारे में यहाँ डिफिनेशन दिया गया है कि बल विश्लेषण क्या है। किसी पिंड या वस्तु पर, किसी पिंड यानी कि किसी पिंड या वस्तु पर बलों के संयोजन, मतलब कि बलों के संयोजन का मतलब कि बहुत सारे बल काम कर रहे होंगे, ठीक है, तो उनका संयोजन मतलब क्या, उनका कंपोजिशन मतलब उनको जोड़, ठीक है, और निश्चित दिशाओं में विघटन विघटन या फिर वियोजन की क्रिया को बल विश्लेषण। विघटन का ये मतलब इसका फोर्स जो लग रहा है इसको क्लासीफाई कर अलग अलग कर देना है, ठीक है। कोई फोर्स एंगल पे लग रहा है तो उसको वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल में उसको डिवाइड कर देना, कितना इफेक्ट उसका हॉरिजॉन्टल में है और कितना इफेक्ट उसका वर्टिकल में है, तो उसको हम लोग बोलते हैं विघटन करना या फिर वियोजित करना। इसी क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, फोर्स एनालिसिस कहते हैं, बल विश्लेषण कहते हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है, ये चीज़ तो समझने की थी, समझ लिया, लेकिन ये चीज़ जो है बल विश्लेषण क्या होता है, इसे एज ए डेफिनेशन हम लोग को अपने नोट्स में नोट कर लेना है, ठीक है। और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है तो इसे हमें याद भी कर लेना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे क्या बताया गया है, बलों के संयोजन तथा वियोजन की आवश्यकता। बलों के संयोजन और वियोजन की क्या आवश्यकता है, यहाँ पे ये बताया गया है। तो यहाँ पे देखते हैं, जब किसी पिंड पर एक से अधिक बल कार्य करते हैं तो उनके सम्मिलित प्रभाव तथा किसी विशेष दिशा में किसी बल के प्रभाव को जानने के लिए बलों का संयोजन तथा वियोजन करना आवश्यक होता है, ठीक है। यहाँ बताया गया है जब किसी पिंड पर बहुत सारे बल काम करते हैं तो ये जानने के लिए किसी एक विशेष बल का उस पिंड पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, उसके लिए बलों का वियोजन तथा कंपोजिशन, ठीक है, कंपोजिशन करना आवश्यक होता है, तभी हम ये जान पाएंगे कि F1 का इस पिंड पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, ठीक है। आगे देखिए, इन क्रियाओं से पहले बलों के विभिन्न समूहों के विस्तार को जानना परम आवश्यक है, ठीक है। इन क्रिया से पहले जो बलों का विभिन्न समूह है, यानी जो फोर्स एक साथ लग रहे हैं सब, ठीक है, उनके बारे में भी जानना परम आवश्यक है, ठीक है। बल विश्लेषण का यही आवश्यकता है कि बल विश्लेषण में संयोजन और वियोजन किस लिए करते हैं कि पर्टिकुलर एक फोर्स के इफेक्ट के बारे में जानने के लिए कि उस बॉडी पर क्या इफेक्ट पड़ रहा है, ठीक है, ये चीज जानने के लिए किया जाता है।
आगे बढ़ते हैं। अब बात है नेक्स्ट हेडिंग हमारा बल निकाय, ठीक है? सिस्टम ऑफ़ फोर्स बल निकाय क्या है? सिस्टम ऑफ़ फोर्स क्या है? सिंपली जब एक से ज़्यादा बल काम कर रहे हो किसी पिंड पे, उसको हम बोलते हैं बल निकाय या फिर सिस्टम ऑफ़ फोर्स मतलब कि किसी बॉडी पर बहुत सारे बल लग रहे हो, ठीक है? तो ऐसे बलों के समूह को हम लोग क्या कहते हैं? सिस्टम ऑफ़ फोर्स ठीक है? आइए देखते हैं यहाँ क्या बताया गया, ये डिफिनेशन है तो इसे नोट करते हुए चलना हम लोग को, ठीक है? इसे नोट कर लीजिएगा। देखिए डेफिनेशन क्या बताया गया है? बलों के विभिन्न समूहों को बल निकाय कहते हैं। बबल सॉरी बलों के विभिन्न समूहों विभिन्न समूहों, इस बात को देखा गया, बलों के विभिन्न समूहों, ठीक है? एक जैसा बल नहीं कि एक जैसे बलों का समूह नहीं, विभिन्न समूहों को बल निकाय कहते हैं, अथवा एक से अधिक बलों के समूह को बल निकाय कहते हैं, ठीक है? यानी इस तरह हम समझ सकते हैं कि एक से अधिक बलों का समूह एक ग्रुप हो जिसको हम सम्मिलित रूप से क्या कहते हैं, बल निकाय कहते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए और क्या बताया गया है, बल निकायों मतलब कि समूहों का वर्गीकरण उसकी दिशा, क्रिया बिंदु या फिर क्रिया समतल पर निर्भर करता है, पर निर्भर करता है, ठीक है। अगर बल निकाय मतलब सिस्टम ऑफ फोर्स का वर्गीकरण मतलब क्लासिफिकेशन करें तो किस पर निर्भर करेगा, बल की दिशा, बल की क्रिया बिंदु, क्रिया समतल पर निर्भर करेगा उसका क्लासिफिकेशन, ठीक ना। जैसे एक ही समतल पर कार्य करने वाले बलों के समूह या निकाय को समतली बल निकाय यानी कि सिस्टम ऑफ कोप्लेनर फोर्स कहते हैं। जब बहुत सारे बल एक ही समतल में लग रहे हों तो उन्हें हम लोग समतली बल निकाय कहते हैं। और विभिन्न समतलों में कार्य करने वाले कार्य में करने वाले बलों के समूह या निकाय को असमतली बल निकाय कहते हैं, ठीक है। System of non coplanar force कहते हैं। जब विभिन्न विभिन्न समतल में काम कर रहे हैं, कुछ बल हॉरिजॉन्टल में काम कर रहे हैं, कुछ बल वर्टिकल में काम कर रहे हो, तो ऐसे बल के समूह को हम क्या कहेंगे, असमतली बल निकाय कहेंगे, ठीक है।
आगे देखिए, इसी प्रकार एक ही बिंदु पर क्रिया करने वाले बल के समूह को संगामी बल निकाय, ठीक है, सिस्टम ऑफ कॉन्करेंट फोर्स कहते हैं, और एक ही दिशा में कार्य करने वाले बल के समूह को समांतर बल निकाय, ठीक है, सिस्टम ऑफ पैरेलल फोर्स कहते हैं, आदि आदि, ठीक है। इसके अलावा और भी क्लासिफिकेशन है जो हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे समझ में आ गया हो आपको कि सिस्टम ऑफ फोर्स क्या है, ठीक है, बल निकाय किसे कहते हैं, ये आपको समझ में आ गया है, ठीक है। तो इसे हम लोग बल निकाय शब्द का यूज बार बार करेंगे तो वहाँ पे हम लोग को समझ जाना है कि बल निकाय का मतलब बहुत सारे फोर्सों का ग्रुप से है, ठीक है। ये चीज़ हम लोग अपने दिमाग में रख के चलेंगे। आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पे क्लास क्लासिफिकेशन दिया है किसका, बल निकाय का, ठीक है। बल निकाय का मतलब सिस्टम ऑफ फोर्सेस का। बल निकाय का वर्गीकरण निम्न प्रकार है, ठीक है। तो बल निकाय सबसे पहले दो भागों में बांटा गया है। पहला क्या है, पहला है हमारा समतली बल निकाय और दूसरा है असमतली बल निकाय, ठीक है। पहला है हमारा समतली बल निकाय और दूसरा है असमतली बल निकाय। समतली बल निकाय का मतलब कि एक समतल में, मान लीजिए एक प्लेन है कोई हमारा, या फिर कोई पेपर ही समझ लीजिए, उसमें जब बल लग रहे हो, उस प्लेन पे जब बल लग रहा हो, तो ऐसे बलों को हम कहते हैं समतली बल निकाय, ठीक है। और समतली बल निकाय, और समतली बल निकाय का मतलब बहुत सारे समतल हो, मान लीजिए कोई क्यूब है, ठीक है, इस तरीके से क्यूब बना हुआ है, इस क्यूब में बहुत सारे फेज हो गए, एक बल इधर लग रहा है, एक बल इधर लग रहा है और एक बल इधर लग रहा है, तो ये हो गया असमतली बल निकाय। ये एक समतल बना होकर के डिफरेंट डिफरेंट प्लेन में है, इसको बोलते हैं असमतली बल निकाय। ये चीजें हम लोग आगे अभी डिटेल से पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे हम लोग समझ लेते हैं हल्का सा। इसके बाद देखिए, समतली बल निकाय को फिर से तीन भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है समतली संगामी बल, दूसरा है समतली असंगामी बल और तीसरा है समतली समांतर बल, ठीक है। तो समतली संगामी बल क्या होता है? समतली संगामी बल में होता है ये है कि सब एक ही समतल में काम करते हैं, लेकिन सारे बल एक बिंदु पर आके मिलते हैं या एक बिंदु से होकर जाते हैं, ठीक है, लेकिन वो एक बिंदु पर वो मिलते हैं, ठीक है।
दूसरा क्या है? समतली असमांगी बल। इसमें जो है सारे बल एक समतल में तो काम करते हैं, लेकिन एक बिंदु पर नहीं मिलते हैं, ठीक है। समतली समांतर बल, समतली समांतर में क्या होता है? बल एक समतल में काम करते हैं और वो एक दूसरे के समांतर होते हैं, एक दूसरे के समांतर होते हैं, ठीक है, वो एक दूसरे के समांतर रहते हैं। इसी प्रकार से असमतली बल निकाय को भी तीन भागों में बांटा गया है। पहला है असमतली समांगी बल, दूसरा है असमतली असमांगी बल, तीसरा है असमतली समांतर बल, ठीक है। असमतली का मतलब समझ गए, जो सारे एक समतल में ना हो, असमांगी का मतलब तब पर भी एक बिंदु पर मिलते हो, डिफरेंट डिफरेंट प्लेन में हो बल और एक पॉइंट पर मिलते हो। और दूसरा असमतली असमांगी बल, ऐसे बल जो कि असमतली हो और एक बिंदु पर भी ना मिलते हो और डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे हो, उसको बोलते हैं असमतली समांगी बल, ठीक है। तीसरा है असमतली बल निकाय, असमतली बल निकाय, असमतली समांतर बल निकाय, मतलब कि डिफरेंट डिफरेंट प्लेन में हो लेकिन वो समांतर हो, ठीक है, एक दूसरे के समांतर हो, ठीक है। इन सारी चीज़ों को अभी हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में डिटेल से देखेंगे, तो यहाँ पे हम लोग इसे अच्छे से समझेंगे। अगर समझने में कोई भी दिक्कत रह गई है तो उसे अभी हम लोग आगे क्लियर कर लेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं समतली बल निकाय, सिस्टम ऑफ कोप्लेनर फोर्स, ठीक है। जिस बल निकाय के सभी बल क्रिया रेखाएँ एक ही समतल में होती हैं उन्हें हम समतली बल निकाय कहते हैं, ठीक है। समतली बल निकाय हम लोगों ने पहले समझ लिया था, जब सारे बल एक ही समतल में, ठीक है, एक ही समतल में सारे बल काम कर रहे हों, ठीक है, इस तरीके से एक ही समतल में सारे बल काम कर रहे हों उसे हम लोग क्या बोलते हैं? समतली बल निकाय बोलते हैं, ठीक। समतली बल निकाय तीन प्रकार के होते हैं, जैसा कि अभी हमने पिछले स्लाइड में देखा था। कौन कौन से हैं? पहला है हमारा समतली समांगी बल, ठीक है, कोप्लेनर कॉन्करेंट फोर्स। देखिए यहाँ पे इमेज में दिखाया गया समतली समान संगामी बल को। इसमें है क्या कि एक समतल है, ठीक है, यहाँ पे एक सेंटर है, ठीक है, और इस सेंटर पे जो है सारे इस सेंटर से बल होके जा रहे हैं या फिर उस सेंटर पे आके मिल रहे हैं, ठीक है। यहाँ देखिए एक बल एफ वन है, एक एफ टू है और यहाँ पे एफ थ्री है, एफ फोर है और एफ फाइव सेंटर की तरफ आया और बाकी सब के सब सेंटर के बाहर की तरफ गए हुए हैं, ठीक है।
तो ऐसे बलों के निकाय को हम क्या कहते हैं? ऐसे बलों को निकाय को हम कहते हैं समतली समांगी, संगामी, संगामी बल निकाय। ठीक है, तो आपको ये लिखना भी है इसका डिफिनेशन, और ये फिगर भी बनाना है। इस फिगर को जरूर से बनाना है। अगर इस फिगर को बना देंगे तो एग्जामिनर समझ जाएगा कि आपको ये चीज़ें पता है। ठीक है, आइए पढ़ भी लेते हैं कि यहाँ क्या लिखा गया है। देखिए यहाँ लिखा गया है, एक ही समतल में लगे ऐसे बलों का निकाय जिनके सभी बलों की क्रिया रेखाएँ एक ही बिंदु से होकर जाती हों अथवा एक ही बिंदु पर मिलती हों, समतली बल, समतली संगामी बल निकाय कहलाता है। समतली संगामी बल निकाय कहलाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा है दूसरा टाइप, समतली असंगामी बल निकाय, कोप्लेनर नॉन कॉन्करेंट फोर्स। ये तो समझ में आ गया, ये एक ही समतल में होगा और किसी भी कोई भी बल एक बिंदु से होकर के नहीं जाएगा, सारे बल अलग सारे बल अलग अलग बिंदु से होकर के जाएँगे। जैसा कि हम लोग फिगर में देख रहे हैं, एफ वन यहाँ पर है, एफ टू इधर है, एफ थ्री इधर है, एफ फोर इधर है और एफ फाइव इधर है। सारे के डायरेक्शन अलग अलग है, कोई भी एक बिंदु पर नहीं मिल रहा है। ठीक है, इसे बोलते हैं और इसे बोलते हैं समतली असंगामी बल निकाय। ठीक है, देखते हैं इसके बारे में यहाँ क्या बताया गया है। इसके बारे में बताया गया है, एक ही समतल में लगे ऐसे बलों का निकाय जिसके सभी बलों की क्रिया रेखाएँ ना तो एक ही बिंदु पर प्रच्छेदित करती हैं, मतलब कि काटती हैं, और ना ही परस्पर समांतर हों, बल्कि विभिन्न विभिन्न बिंदुओं पर मिलती हों, समतली असंगामी बल निकाय कहलाती हैं। ठीक है, इसमें एक पॉइंट और जुड़ा हुआ है कि वह एक दूसरे के समांतर भी ना हो। ऐसे बलों को हम लोग क्या कहते हैं, समतली असमांगी बल निकाय कहते हैं। इस फिगर को जरूर से हम लोग को बनाना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, तीसरा पॉइंट देखते हैं। तीसरा देखिए, तीसरा क्या है, समतली समांतर बल। ठीक है, कोप्लेनर पैरेलल फोर्स। देखिए इसमें क्या है, समतली है, एक समतल में है और एक दूसरे के समांतर है। बल F1 F2 के समांतर है, F2 F3 के समांतर है, या फिर कह सकते हैं F1 F3 समांतर, क्योंकि इनके बीच का जो गैप है वह इक्वल है, ठीक है। देखिए इसमें दो केस आते हैं, जब सारे बलों की दिशा एक समांतर हो, एक साथ हो, ठीक है, या फिर सारे बलों की डायरेक्शन विपरीत हो सकती है, एक दूसरे के विपरीत हो। इसमें दो केस आते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए इसके बारे में क्या बताया गया है, एक ही समतल में लगे ऐसे बलों का निकाय जिनके सभी बलों की क्रिया रेखाएँ आपस में समांतर हो, अर्थात किसी भी बिंदु पर आपस में परिच्छेदित न करें, समतली समांतर बल निकाय कहलाते हैं, ठीक है। इसमें एक बात लिखा हो, परिच्छेदित न करें। हम लोग ये जानते हैं कि समांतर रेखाएँ होती हैं वो आपस में कभी भी कट नहीं करती, कहीं भी जा करके वो कट नहीं करती हैं। इसलिए तो यह बात लिखा गया है अर्थात करके कि किसी भी बिंदु पर आपस में परिच्छेदित ना करें, कट ना करें, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, समतलित समांतर बल निकाय कहते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और समतली की बात करेंगे। असमतली बल निकाय, यहाँ बताया गया क्या कि जिस बल निकाय में सभी बलों की क्रिया रेखाएँ एक ही समतल में ना होकर के विभिन्न विभिन्न तलों में होती हैं, उसे क्या कहते हैं, असमतली बल निकाय कहते हैं। ये तीन प्रकार की होती हैं, जैसा कि हमने क्लासिफिकेशन वाले डायग्राम में देखा था, ठीक है। इसका पहला क्या है, पहला है असमतली समांगी बल निकाय, ठीक है, नॉन को नॉन कोप्लेनर कंकरेंट फोर्स, ठीक है। इसमें देखिए इस पॉइंट पे बल काम कर रहा है, ठीक है। संगामी का मतलब क्या होता है, एक बिंदु पर मिलती हो, असमतली विभिन्न विभिन्न तल पे हो। देखिए ऊपर वाला जो है मान लेते हैं सरफेस वन है और ये सरफेस टू है और ये सरफेस थ्री, यहाँ पर तीन सरफेस दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, जिसपे कि दो सरफेसों में ये बल लग रहा है, एक समतल में, एक सब समतल में लग रहा है, दो समतल में लग रहा है, एस वन और एस टू में, ठीक है। मान लेते हैं यहाँ पे एफ वन है और यहाँ पे एफ टू है और यहाँ पे एफ थ्री है और यहाँ पे एफ फोर बल है। तो हम देखते हैं कि जो बल हैं, हैं वो अलग-अलग समतल पर लग रहे हैं, लेकिन वो एक ही बिंदु से होकर के गुजर रहे हैं, ठीक है, वो एक ही बिंदु से होकर के जा रहे हैं। ऐसे बलों के समूह को क्या बोलते हैं, असम।
असमतलीय, ठीक है, एक समतल में नहीं है तो असमतलीय संगामी बल निकाय, ठीक है ना। ये चीज हो गया। आप जब एग्जाम में आएगा तो इस फिगर को जरूर से बनाएंगे ताकि चीजें क्लियर हो जाएं। देखिए इसके बारे में पढ़ लेते हैं, इसके बारे में बताया क्या गया है। विभिन्न विभिन्न तलों में लगे ऐसे बलों का निकाय जिसके बलों बलों की क्रिया रेखाएं किसी एक बिंदु से होकर जाती हों अथवा एक ही बिंदु पर मिलती हों, असमतलीय संगामी बल निकाय कहलाता है। ठीक है, ये हो गया फर्स्ट हम लोग का। आगे बढ़ते हैं, सेकंड देखते हैं, असमतलीय असंगामी बल, ठीक है, non coplanar non concurrent force, ठीक है। इसमें होता क्या है, असमतलीय, असमतलीय मतलब समझिए एक से ज्यादा समतल होगा, एक समतल में काम नहीं कर रहा होगा। तो हम देख रहे हैं ये ये सरफेस वन है और ये सरफेस टू है, दो सरफेस में ये बल काम कर रहे हैं, एक सरफेस में ये काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। और दूसरा क्या है, असंगामी है। असंगामी का मतलब एक बिंदु से होकर के नहीं जाती हैं। तो हम देख रहे हैं कोई भी बल एक बिंदु से होकर के नहीं जा रहा है और ना ही एक दूसरे के समांतर है, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्या है, इस तरीके से ये असमतलीय असंगामी बल है। इस फिगर को भी हम लोग बनाएंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है, विभिन्न विभिन्न तलों में लगे ऐसे बलों का निकाय जिनके सभी बलों की क्रिया रेखाएं ना तो किसी एक बिंदु पर प्रच्छेदित करती हों और ना ही आपस में समांतर हो, उसे हम लोग असमतली असमतली असंगामी बल निकाय कहलाती है, ठीक है। तो इस डिफिनेशन को भी याद करेंगे, लिख लेंगे और इस डायग्राम को भी बनाएंगे। डायग्राम अगर हमको याद है तो फिर इसे याद करने की जरूरत नहीं है, इसे बनाने के बाद ये समझ में आएंगे, जिससे हम इजली अपने नोटबुक में लिख देंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लास्ट हमारे पास है असमतलित समांतर बल, ठीक है, non coplanar non coplanar parallel force, ठीक है। असमतलित समांतर मतलब कि असमतलित विभिन्न विभिन्न समतल में हम जैसे देख रहे हैं, ये समतल वन है, ये सरफेस टू है, ठीक है? विभिन्न विभिन्न समतल में हो। देख रहे हैं, बल विभिन्न विभिन्न समतल में है, लेकिन एक दूसरे के क्या है? समांतर है। ऐसे बलों को निकाय को बोलते हैं और समतलित समांतर बल। क्या बोलते हैं? असमतलित समांतर बल। ठीक है? देखिए यहाँ क्या लिखा गया है। यहाँ लिखा गया है, विभिन्न विभिन्न तलों में लगे ऐसे बलों का निकाय जिनके सभी बलों की क्रिया रेखाएँ आपस में समांतर हों, अर्थात किसी भी बिंदु पर आपस में परिच्छेदित करने की संभावना नहीं रखती हों और ना ही मिलती हों, असमतलित समांतर बल निकाय कहलाता है। ठीक है, तो इस इमेज को भी हम लोग बना लेंगे। आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग का है परिणामी बल क्या होता है, रिजल्टेंट फोर्स क्या होता है, ये चीज़ हम लोग देखेंगे अगले वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। जितना हमने बताया उसको आप लोग नोट्स ज़रूर से बना लीजिए, ठीक है। नोट्स बना कर पढ़ाई करेंगे तो एग्जाम के टाइम में आपको बहुत हेल्प करेगा। तो आपको उसका नोट्स बना लेना है और कमेंट करके बताना है कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.